हेई, वेलकम बैक टो और चैनल इन टूदेज वीडियो आई विल टेल यू आउ टू हाइड एप्लिकेशन यानि कि इस फोन में एप्लिकेशन और गेम को हाइड कैसे करें तो सबसे पहले आपको फोन के सेटिंग्स में जाना होगा सेटिंग्स ओपें करने के बाद यहां साज बार फें फाइन करेंगे हाइड एप्स अब इस इंस्टाक्षन पर क्लिक करके सिधा प्रायवेसी सेटिंग्स में जा सकते है या तो फोन सेटिंग्स ओपें करने के बाद स्कॉल करती हुए नीचे-नीचे आईए नेक्स्ट प्राइबेसी में जाना है इसके बाद प्राइबेसी टैप ओपेन करेंगे प्राइबेसी प्रोडेक्शन के अंदर कहीं सारे फीचर्स देखने को मिलेगा यहां से हम एप लोक, एप हाइड और फोटो हाइड कर सकते हैं अब हाइड प्राइबस प्राइबस करने से पहले प्राइबसी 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 प्राइबस्वार्ट प्राइबसी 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 प्राइबस चून लेता हूं उसके बाद two times same button drop करके confirm कर देंगे recovery information दोस्तों अगर आप कभी भी privacy पस्टवर भूल जाते हैं तब आप इन सरे options के जड़िए password recover कर सकते हैं security question में कहीं सरे question दी गई है यहाँ पे आपने इसाब से question चूस करके answer लिग दीजिए इसके बाद set recovery email में या के अपना valid email id एंटर करिए link account पर tap करके आप hit app account को भी इसके साथ जोड़ सकते हैं इन सब भी recovery option को set करने के बाद save कर देंगे set access code इसके बाद height के हुआ application open करने के लिए access code set करना होगा जो कि phone dollar पे dial करती hidden apps open हो जाएगा सबसे पहले hedge लागा के 16 digit के बीच में access code enter करना होगा यहां अपना पस्निदा passcode डालने के बाद last में hedge लागाना होता है उसके बाद save कर देंगे access code set करने के बाद कैसे hidden app को open करना है उसके उपर एक tutorial देखने को मिलेगा दोस्तो अब जिस भी application को hide करना चाहते थे उससे turn on कर दीजिए इसमें हम Amazon, Contact, Facebook, Game, Settings और होड़ सब application को hide कर दिया यह hidden tab के अंदर आप जिसको hide करके रखे है उसका list मिल जाएगा यह turn off करने से application unide हो जाएंगे दोस्तो अप्लिकेशन home screen and app door से गायव हो गया है hide किया अप्लिकेशन एक्सेस करने के लिए phone डालर में जाई है इसके बाद आपने जो passcode state किये थे और डाल देना आप देखिए hide किया हुआ सभी application open हो चुका है तो दोस्तो इस तरीके से आप कोई भी application और game को hide कर सकते हैं उम्मीद करता हूँ कि ए वीडियो आपके लिए बहुत है भूलता तो इस वीडियो को like करके हमारा चैनले सबस्क्राइब करना ना भूले